है, जो भी छात्र BA 2nd year में है, इनकम सॉरी Economics का आपका फर्स्ट paper है बेटा, Economics के फर्स्ट paper को देखेंगे और ये जो paper का नाम हो जाएगा वो हो जाएगा national income analysis money and billing. ये क्या है, 2022 में आने वाले क्वेश्चन है। paper का नाम आप देख लेना, national income analysis money and billing. Most important question होंगे 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे। आने वाले क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, आने वाले प्रश्न है ये 2022 में आपके मेन एग्जाम में पूछे जाएँगे। 2nd year वालों की बात कर रहे हैं। ये लगभग में 1819 क्वेश्चन होंगे और 1819 क्वेश्चन याद करके आप 85% नहीं बल्कि 90% प्लस लेके आएँगे। मतलब ये टोटल यहाँ से आने वाला है, कोई भी क्वेश्चन में बाहर नहीं जाएगा। सभी छात्रों से कहना चाहेंगे, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Paperhacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। तो bcom 2nd year हो, थर्ड ईयर हो, MA हो, msc, एमकॉम हो, हाई स्कूल इंटर, सबके लिए यदि आपका भाई बहन कोई भी है तो हम अलग-अलग वीडियोस प्रोवाइड करा रहे हैं सभी यूनिवर्सिटियों के लिए। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Paperhacker यूट्यूब चैनल को, और वहाँ से तैयारी करें और कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सभी छात्रों से कहना चाहेंगे जो भी BA 2nd year में है, इनकम, अ, Economics के फर्स्ट paper की बात करेंगे और ये जो हमारा national income analysis and money and billing जो paper का नाम हो जाएगा उसमें फर्स्ट paper पर टिक लगाएँगे बेटा। जो आपका paper है उसमें देखेंगे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। जो मैं आपको बता रहा हूं इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ और मत देखना, कुछ और याद करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है बेटा। और इन सभी क्वेश्चनों के आंसर और पीडीएफ के नोट्स, जो पीडीएफ हो गए हमारे नोट्स बनाकर हम Play Store पर ऐप के द्वारा लॉन्च कर देंगे। ऐप भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं, साथ ही पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। कोई इशू नहीं, आप सब तरीके से हम आपकी मदद करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएँगे बेटा। पहला क्वेश्चन 2022 में आने वाला है। पहला है राष्ट्रीय आय क्या होती है बेटा। राष्ट्रीय आय क्या होती है, उसको समाकलन मतलब कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। राष्ट्रीय आय का समाकलन मतलब कॉन्सेप्ट क्या होता है, परिकल्पना जिसे कहते हैं, समाकलन के बारे में देख लेंगे। और साथ ही साथ आप ये देखेंगे दूसरा क्वेश्चन आता है जो मार्शल पिगू एक फिशर थे उनके बारे में एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। क्या थे, जो मार्शल पीगू जो फिशर थे उसके बारे में वर्णन करेंगे। और साथ ही साथ राष्ट्र कह सकते हैं राष्ट्रीय आय का जो लेखांकन को समझाइए, तो लेखांकन के बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आय के चक्रीय प्रभाव के बारे में याद करेंगे। आय के चक्रीय इफेक्ट क्या होते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कीन्स के रो-, जो रोजगार सिद्धांत के बारे में, तो कीन्स के रोजगार सिद्धांत क्या था उसके बारे में याद करेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, टिक लगा लेना सभी क्वेश्चनों पर जो बता रहा हूं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएँगे, व्यापार चक्र क्या होता है, व्यापार चक्र का सिद्धांत को याद करेंगे, व्यापार चक्र क्या होता है और व्यापार चक्र का सिद्धांत के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा की, मुद्रा के जो परिणाम होते हैं उस सिद्धांत को आप देखेंगे तो मुद्रा के परिमाण या परिणाम जो सिद्ध है, सिद्धांत दिया गया था, ठीक है, तो परिमाण सिद्धांत, एक सिद्धांत दिया गया था मुद्रा का, उसको आप याद कर लेंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है इसको, मुद्रा का परिमाण जो सिद्धांत है उसको देखेंगे, ठीक है, मुद्रा के परिमाण सिद्धांत या मुद्रा का परिमाण सिद्धांत, इसको देख लेंगे। मुद्रा प्रसार क्या होता है आप इसको याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, मुद्रा संकुचन और उसके कारण, उसके उपाय क्या होते हैं, इस पर आप टिक लगा लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिलिप्स वक्र क्या होता है, आप ये देखेंगे फिलिप्स वक्र के बारे में, ठीक है। और साथ ही साथ कह सकते हैं साख निर्माण, साख, साख निर्माण क्या होता है और बैंक किस प्रकार साख का निर्माण करती है। देखो साख का निर्माण कैसे होता है और बैंक ये किस प्रकार से निर्माण करती है, वो आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, भारतीय रिजर्व बैंकों का कार्य क्या होता है। बेटा भारतीय रिजर्व बैंकों के कार्यों को याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद रखिए। भारतीय, जो भारतीय रिजर्व बैंक होती है उनका कार्य क्या होता है और साधारण बैंकों का कार्य क्या होता है, ये याद करेंगे। साधारण बैंकों का और भारतीय रिजर्व बैंकों का कार्य क्या होता है, इनको याद कर लेंगे। वर्क के बारे में देखेंगे। और यह बोला गया है क्रय शक्ति समता सिद्धांत की व्याख्या मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्रय शक्ति जो समता है <clears throat> सिद्धांत की व्याख्या को देखेंगे और साथ ही साथ उसकी आलोचना को याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष के उद्देश्य के बारे में। तो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष के उद्देश्य क्या होते हैं और उसके कार्य के बारे में याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय विश्व बैंक से किस सीमा एक, ठीक है, लाभान्वित हुई है। तो यहाँ कह रहा है कि जो भारतीय विश्व बैंक से किस सीमा तक जो लीला, कह सकते हैं लाभान्वित हुई है, वो आपको देखना है। लाभान्वित, ठीक है, लाभान्वित मतलब लाभ कहाँ, कौन किस सीमा तक लाभ पहुंचा है, हमें वो देखना है भारतीय विश्व बैंक से। साथ ही साथ भारतीय विश्व बैंक के कार्य क्या होते हैं, उनकी सफलताएं और उनकी आलोचना को याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा, विनियम नियंत्रण क्या होता है। विनियम नियंत्रण मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और विनियम नियंत्रण के हमें उद्देश्य भी याद कर लेने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, कुल राष्ट्रीय उत्पाद क्या होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, जीएनपी बोलते हैं। जीएनपी को हम क्या कहते हैं, कुल राष्ट्रीय उत्पाद, और शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद से एनएनपी बोलते हैं। इन दोनों को अच्छी तरीके से याद कर लेना, एनएनपी और जी जीएनपी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, 2022 में आने वाले हैं। इसके अलावा आपको एक भी क्वेश्चन एक्स्ट्रा मत देखना, कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप 90% प्लस यहां से देखने को मिलेगा। मैं आपसे वादा करता हूं, एग्जाम जैसे भी आएगा तो दो दिन पहले मैं आपको केवल 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। एक दूसरा चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जिसका नाम है BA बाई Paperhacker, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें BA की ही वीडियो हम प्रोवाइड कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुद्रा का चलन वेग क्या होता है, तो मुद्रा का चलन वेग के बारे में याद कर लेंगे। बैंक की परिभाषा मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मांग जनित, देखो मांग जनित एवं लाग जनित जो स्फूर्ति होती है उसके बारे में, या स्फूर्ति से कहते हैं उसको अंतर याद कर लेना, मांग जनित और लाग जनित अच्छी तरीके से देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है।
इस पोथी के बारे में इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आधुनिक व्यापारिक बैंक क्या होती है? आधुनिक व्यापारिक बैंक को याद कर लेंगे। इन सारे क्वेश्चनों के हम वीडियो प्रोवाइड करा देंगे, short ट्रिक से आप कैसे याद करेंगे उस तरीके से याद कर लेना हम वीडियो को देखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक अर्थव्यवस्था में बैंकों के महत्व क्या होते हैं? आधुनिक अर्थव्यवस्था में बैंकों के महत्व के बारे में याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, स्वर्ण बिंदु से क्या अभिप्राय है? तो स्वर्ण बिंदु किसे कहते हैं उसके अभिप्राय के बारे में याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलयन दर क्या होती है? तो विनिमय जिसे कहते हैं, विनिमय ठीक है, दर के बारे में याद कर लेंगे। और अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष किसे कहा जाता है, उसकी क्या कार्य होते हैं और इसके महत्व क्या है, उसकी विशेषता क्या है, ये सबको देख लेंगे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। अब इसके अलावा कुछ और नहीं कह रहा कि और भी सब कुछ पढ़ो, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसके अलावा कुछ मत पढ़ना, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Paperhacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। Thank you for watching this video, bye bye.